गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। ये 2021 के पेपर का बच्चों ये आखिरी वीडियो है। मैं ऑलरेडी आपको इसका हिंदी अनुच्छेद और बाकी जो मानसिक योग्यता के प्रश्न हैं उसको मैं बता चुका हूँ बच्चों। ये अंकगणित परीक्षण के जो प्रश्न इस प्रश्न जो हैं उसको मैंने जब मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था सबसे पहले मैंने वीडियोस इसी के बनाए हुए हैं बच्चों, ठीक है, अंकगणित परीक्षण के। तो आप उस प्लेलिस्ट में जाके या इस वीडियो के सीरीज़ के एकदम लास्ट में जाके इन प्रश्नों को सभी को देख सकते हैं कि आखिर इन प्रश्नों को कैसे हल किया जाएगा, ठीक है बच्चों। तो आइए अब आज के वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। आज हम लोग भार नौ के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। सबसे पहले बच्चों मैं निर्देश पढ़ूंगा। हमेशा मैं बताता हूँ कि जो निर्देश है वो कभी भी बदलेगा नहीं, वो वही रहेगा। तो अगर आप निर्देश को अच्छे से समझ लेते हैं तो आप प्रश्नों को भी जल्दी हल कर पाएंगे, ठीक है। तो आइए प्रश्न संख्या 33 से 36 में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है। देखिए बाईं ओर है ये प्रश्न चित्र दिया गया है तथा दाईं ओर ए बी सी और डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। तो देखिए उत्तर चित्र ये है, तो इसी चारों में से हमें उत्तर को ढूंढना है। उत्तर चित्र से उस चित्र का चयन करें जिसे प्रश्न चित्र में उपलब्ध कटआउट से बनाया जा सकता हो। कटआउट का मतलब बच्चों ये है कि ये जो पेपर के टुकड़े, आप मान लीजिए पेपर के टुकड़े जो है अलग-अलग शेप के काट लिए गए हैं, अगर हम इसको आपस में जोड़ेंगे तो इनमें से कौन सी आकृति बनेगी। ये बच्चों अब अच्छे आइए आगे सवाल पढ़ते हैं फिर मैं बताता हूँ। अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें। ठीक है बच्चों, मैं हर एक में पढ़ता था कि ओ एम आर में आप काला करें काला करें, तो मैंने पिछला वीडियो ओ एम आर पे ही बना दिया क्योंकि कुछ बच्चे फ़ोन करके कहे कि सर ये ओ एम आर का तो आपने बताया नहीं कि ओ एम आर आता कैसे, इसे भरना कैसे होता है। तो मैंने बच्चों इसके ठीक पहले वाले वीडियो में बता दिया है कि ओ एम आर का भरने का तरीका क्या है। ठीक है बच्चों, तो आइए पहले वाले उत्तर पे आते हैं। जब भी इस तरह के चित्र आए बच्चों तो आप क्या कीजिएगा कि घड़ी के दिशा में इसको नंबरिंग कर लीजिएगा ऐसे करके, जितने भी इसमें टुकड़े होंगे। ठीक है, तो मैं आपके सामने इसको चिन्ह लगा ले रहा हूँ। मैं इसको वन कर देता हूँ, ये टू, ये थ्री और ये आपका फोर। ठीक है, अगर आप ध्यान से देखेंगे बच्चों तो ये देखिए एक पेंटागन है जिसके पांच भुजाएं हैं। ठीक है, तो इसमें हम सभी को ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पे भी देखिए हमें दिख रहा है कि हाँ एक दो तीन चार पाँच, तो देखिए इसमें भी एक दो तीन चार पाँच हैं भुजाएं हैं। ठीक है, लेकिन क्या बाकी फिगर मैच कर रहा है? कुल कितने टुकड़े होने चाहिए? कुल चार होने चाहिए। इसमें कितने आ रहे हैं? एक दो तीन चार पाँच छः टुकड़े आ रहे हैं बच्चों।
ठीक है, और होने चाहिए कुल चार। ठीक है, तो अगर हम इसको ध्यान से देखें, इसमें देखिए कितने टुकड़े हैं, एक दो तीन चार, हाँ इसमें तो चार हैं भाई। इसमें कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें ज़्यादा हैं। इसमें भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें ज़्यादा है। मैच तो यही कर रहा है, लेकिन अब देखें क्या वाकई में ये फिगर इससे बन रहे हैं। अगर हम इसको ध्यान से देखें बच्चों, ये देखिए, ये ये वाला फिगर देखें तो इसको थोड़ा सा पलट के ऐसे फिट कर दिया गया है। ठीक है, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, किसी को भी ले लेते हैं हम, इसको हम मान लीजिए एक नंबर ले लेते हैं, तो इस वाले सेम फिगर है, अगर हमने इसको ऊपर करके लगाया तो इसको नीचे करके इधर को लगा देंगे तो ये दो नंबर हो गया। ठीक है, अब ये देखिए दो त्रिभुज हैं, दो ट्रायंगल हैं, तो ये दो ट्रायंगल साफ साफ दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं आपको? ये देखिए, ये भी एक ट्रायंगल दिख रहा है ना। ठीक है, तो इसी में से किसी को भी देखिए, इसको तीन ले लेते हैं, इसको चार ले लेते हैं, तो सभी फिगर फिट हो गए कि नहीं हो गए? ठीक है, तो ये क्या कह रहा था, प्रश्न चित्र में उपलब्ध कटआउट से बनाया जा सकता हो, तो ये जो कटआउट किया गया इसी चारों से तो हमने मिला के बना दिया इसको, एकदम सही सही फिट भी हो रहे हैं। ठीक है, तो बच्चों इस तरह से इन प्रश्नों को हल किया जाएगा। ठीक है, अब आइए सेकंड क्वेश्चन को देखें। इस वाले चित्र में भी सबसे पहले हम नंबरिंग करेंगे बच्चों। ठीक है, इसको वन कर देते हैं, इसको टू कर देते हैं, इसको थ्री कर देते हैं। ठीक है, तो इसमें हम देख रहे हैं कि एक त्रिभुज होना चाहिए, तो इस वाले में तो देखिए दो त्रिभुज होने चाहिए, सॉरी, तो इसमें तो कोई त्रिभुज दिख नहीं रहा है, इसमें बस एक त्रिभुज दिख रहा है, इसमें केवल एक त्रिभुज दिख रहा है, तो आखिर दो त्रिभुज दिख कहाँ रहे हैं? इसमें दिख रहे हैं। क्या एक आयत भी, रेक्टेंगल भी दिख रहा है? तो हाँ, एक रेक्टेंगल भी दिख रहा है। तो अगर हम फिगर की फिर से नेमिंग करें बच्चों, तो एक को मैं एक ट्रायंगल को वन मान ले रहा हूँ, दूसरा वाला थ्री हो गया। ठीक है, टू आपका क्या हो गया, रेक्टेंगल हो गया, आयत हो गया। ठीक है, तो इस तरह से ये देखिए पूरी तरह से फिट हो गया कि नहीं हो गया इसमें। ठीक है, पूरी तरह से लेआउट, इसी लेआउट से हम इसको बना लेंगे इस चित्र को। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखें बच्चों। इसकी भी नंबरिंग बच्चों हम लोग सबसे पहले कर दें, कुल कितने टुकड़े हैं, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, तो वन टू थ्री फोर फाइव। इसको बच्चों आप कोशिश कीजिएगा क्लॉकवाइज करने के लिए। ठीक है, तो अगर आप देखते हैं कुल फाइव टुकड़े होने चाहिए, वन टू थ्री फोर, ये तो होगा ही नहीं, वन टू थ्री ये भी नहीं होगा, वन टू थ्री फोर ये भी नहीं होगा। तो ये वाला देखें भाई, ये तो पूरी तरह मैच कर रहा है हमारा, ये देखिए वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव। ठीक है बच्चों, तो ये चारों, ये सर्किल, एक सर्किल का वृत्त के क्वाड्रेंट है जिसको चार टुकड़ों में बांट दिया गया है, उसको इस तरह से सजा दिया गया है। ठीक है बच्चों, काफ़ी इजी क्वेश्चन था, अब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि कैसे इस क्वेश्चन को करना है। ठीक है, अब इसका देखिए भाग नौ के आखिरी क्वेश्चन को करें। इस वाले में बच्चों हम क्या करें, नेमिंग कर दे रहे हैं वन टू थ्री। ठीक है, तो एक हम देख रहे हैं कि दो त्रिभुज हैं, ठीक है, और कुल तीन टुकड़े हैं, तो इसमें कितने टुकड़े आ रहे हैं, एक दो तीन चार, ये तो होगा ही नहीं होगा। इसमें देखें एक दो तीन, हाँ तीन त्रिभुज आ रहे हैं भाई, इसमें तो बन रहा है। ठीक है, लेकिन ये त्रिभुज नहीं है, एक तो ये आपका पैरेललोग्राम है, ये कहीं मैच नहीं कर रहा है बच्चों। ठीक है, इसलिए ये कैंसिल आउट हो गया। इस वाले में देखें बच्चों, ये फिगर देखिए इसमें भी तीन टुकड़े हैं, लेकिन ये देखिए ये वाला हिस्सा टेढ़ा है, ये वाला हिस्सा हमारा टेढ़ा है, तो लेकिन ये तो पूरा पूरा एक रेक्टेंगल एक आयत बना रहा है जिसकी चारों मतलब अपोजिट साइड्स इक्वल हैं और पैरेलल भी हैं। देखिए ये इसके समानांतर नहीं है, पैरेलल नहीं है, ठीक है। तो ऐसा किसमें है, ये वाले चित्र में है जिसमें ये भुजा इसके समानांतर या पैरेलल नहीं है, ठीक है। बाकी देखिए दो ट्रायंगल हैं, दो ट्रायंगल हैं, ठीक है। तो ये देखिए इसको हम नंबर थ्री दे देते हैं, ये नंबर वन हो गया, नंबर टू हो गया। तो इस तरह देखिए आसानी से हल हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। अब आइए अगले भाग को देखें बच्चों। अब भाग दस के निर्देश को मैं पढ़ रहा हूँ। प्रश्न संख्या थर्टी सेवन से फोर्टी में बाईं ओर एक प्रश्न चित्र दिया गया है। तो बाईं ओर भाई एक प्रश्न चित्र दिया गया है तथा दाईं ओर ए, बी, सी और डी से चिन्हित चार उत्तर चित्र दर्शाए गए हैं। तो ये उत्तर चित्र है, देखिए ए, बी, सी, डी चार दर्शाए गए हैं भाई। उत्तर चित्रों से उस चित्र को चुने जिसमें प्रश्न चित्र छिपा सम्मिलित है। इसका मतलब ये है बच्चों कि अगर ये देखिए फिगर आपको दिख रही है, ठीक है, तो ये चिन्ह जो भी चिन्ह बना हुआ है तो ये इसमें छिपा हुआ है, कहीं ना कहीं इसमें छिपा हुआ है, ठीक है। तो उस चित्र को ही हमें इसमें खोजना है कि किस वाले में छिपा हुआ है, तो वही उत्तर हो जाएगा। तो ये भी बच्चों आंखों से आप जितनी जल्दी पहचानेंगे उतनी जल्दी आपको उत्तर इसका मिलेगा। उत्तर चित्रों से उस चित्र को चुनें जिसमें प्रश्न चित्र छिपा या सम्मिलित है। अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओ एम आर उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संख्या के सामने वाले वृत्त को काला करें, ठीक है बच्चों। अब देखिए इसमें याद रखिएगा हूबहू ऐसा ही होना चाहिए, इसका ये बदलना नहीं चाहिए कि हम उल्टा कर दें या टेढ़ा लगा दें, ये नहीं इसमें चलता है बच्चों, ठीक है। और प्रश्नों में वैसा था, तो हम देखते हैं ये किसमें ऐसा बना हुआ है। तो इसमें से देखिए कहीं पे भी नहीं लग रहा किस तरह की आकृति आएगी। इसमें देखिए इस तरह का ये बन तो रहा है लेकिन ये सीधी लाइन वाला नहीं बन पाएगा, ठीक है। इसमें अगर हम इसको ध्यान से देखें बच्चों तो ये देखिए ये लाइन आई, फिर ऐसे गई, फिर ये ऐसे आई, फिर ये ऐसे आई, फिर ये ऐसे आई। तो देखिए हू बहू मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसका उत्तर क्या होगा बच्चों, बी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए बच्चों आपके सामने है। ये देखिए ये इस तरह की लाइन आई, फिर एकदम सीधी आई है, फिर ये इसने वी का एक शेप टेढ़ा ले लिया है, ठीक है। तो अगर हम किसी और में भी देख रहे हैं तो इस तरह का फिगर देखिए बच्चों, केवल इसमें आपको ए वाले ऑप्शन में मिला, देखिए आपके सामने है, ये सीधी लाइन आई, फिर एकदम ये स्ट्रेट हो गई, फिर ये वी यहाँ से बन के गया है, ठीक है। आप इसमें देख रहे हैं इसमें भी वी बन रहा है लेकिन ये वाली लाइन नहीं है, ठीक है। वी देखिए बस इसमें इतना बन रहा है तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है।
इसमें भी यहाँ बन रहा है तो इस तरह से बन रहा है, सीधी लाइन तो आई नहीं है। ठीक है बच्चों, तो और ये वाला भी देखिए, ये जो फिगर है यहाँ से यहाँ तो आया, एकदम मैच कर रहा है यहाँ से यहाँ तक। देखिए इसका यहाँ से यहाँ तक पूरा मैच कर रहा है, तो क्या ये वाली लाइन ऐसे ऊपर गई है? तो जब हम इसको देखते हैं तो ये वाली लाइन देखिए यहीं आके रुक गई। अगर ये यहाँ तक आया होता तो ये डी भी उत्तर हो सकता था। ठीक है, तो क्योंकि इन्होंने प्रश्न तो ऐसे जानबूझ के कन्फ्यूज़न के लिए बनाए होते कि बच्चे इसमें भी ढूंढें, तो लेकिन हमें साफ साफ दिख गया है कि ये इसका उत्तर यहाँ पे यहाँ तक है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आंसर क्या होगा, ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए बच्चों, ये देखिए वी है। अगर आप ध्यान से देखें तो वी देखिए यहाँ पे सीधी लाइन करके बन रही है, यहाँ पे भी सीधी लाइन करके ऐसे बन रही है, और किसी में देखिए नहीं, ये सीधी लाइन करके तब वी बन रहा है, इस तरीके का वी नहीं बन रहा है। ठीक है, तो हम देख रहे हैं इस तरीके का वी केवल यहीं पे बन रहा है और उसी के साइज का है देखिए लोग। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया थर्टी नाइन का ए बच्चों, काफ़ी इजी था। अब देखिए ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी बच्चों, इसमें आपको दिख रहा होगा ये बी बना हुआ है। ठीक है, तो हम साफ साफ देखें कहीं पे भी इस तरह का राउंड देखिए बना नहीं है, ना ही कट है, किसी में भी नहीं, इसी में साफ साफ दिख रहा है। ये देखिए ये बी बना है कि नहीं बना है। ठीक है, तो हमारा उत्तर क्या होगा फोर्टी का ए। ठीक है बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छे से मानसिक योग्यता परीक्षण का समझ में आ गया होगा। किसी में अगर किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो प्लीज़ कमेंट करें, और वीडियोस को बच्चों आप शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि कई बच्चे हैं जो कि महंगी कोचिंग या कोचिंग के अभाव में आ, नहीं सीख पा रहे हैं, नहीं जान पा रहे हैं, नवोदय की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। और मेरा चैनल बच्चों पूरा फ्री है, मैं कोई भी कोर्स को बेच नहीं रहा हूँ। ठीक है, तो बच्चों आपसे रिक्वेस्ट करूँगा उन बच्चों को ज़रूर आप शेयर कीजिए। ठीक है बच्चों, थैंक यू, थैंक यू.